नमस्कार। हमारे इंडियन ल्यूनर मंथ्स में अमावस्या की पहली की रात यानी कि चौदस की प्रत्येक रात्रि को शिवरात्रि कहते हैं। लेकिन माघ मास में या महामास में जो शिवरात्रि आती है उसको महाशिवरात्रि कहते हैं। इस दिन सूर्य और चंद्र की पोजीशन यूनिक होती है। सूर्य कुंभ राशि में होता है और चंद्र मकर राशि में होता है। सन यानी कि आत्मा और मून यानी कि मन, दोनों शनि ग्रह की राशि में बैठ के अपनी स्वगृही राशि को देखते हैं। This kind of arrangement creates a unique kind of energy, a spiritual uplifting energy which can transform our life if we pay attention to it. हम इस रात्रि को अवेक हो, हमारी स्पाइन स्ट्रेट हो और हमारा मन फोकस हो, इसीलिए इस महाशिवरात्रि को शिव की उपासना करने का शास्त्रों में कहा गया है। अब जैसे ही उपासना की बात आएगी, ये प्रश्न खड़ा होगा कि किस तरह से उपासना करें, किस मटेरियल से उपासना करें, किस तरह के शिवलिंग की पूजा करें। मनुस्मृति में कहा गया है कि हम आउटसाइड मटेरियल लेके पूजा करें, उससे हंड्रेड टाइम्स ज्यादा फायदा मंत्र जाप से मिलता है। श्रीमद् भगवद गीता में श्री कृष्ण भगवान ने स्वयं कहा है, यज्ञानाम जपोस्मि। श्रीमद् भागवत में भी कहा गया है कि सतयुग में मेडिटेशन से जो लाभ मिलता है, त्रेता युग में यज्ञ से जो लाभ मिलता है, द्वापर युग में सेवा और पूजा से जो लाभ मिलता है, वही लाभ कलयुग में मंत्र जाप से मिलता है। कृते यद् ध्यायतो विष्णुम त्रेतायाम यजतो मखैः द्वापरे परिचर्यायाम कलौ तत् हरिकीर्तनात्। मंत्र के बारे में एक बात और क्लैरिफाई करना चाहूंगा। मंत्र का अर्थ जानना जरूरी नहीं है, उसका उच्चारण इंपॉर्टेंट है। Sadhguru Jaggi Vasudev put it very perfectly. In mantra, sound is more important than the meaning. So आइए अपनी अपनी राशि के अनुसार शिवरात्रि को कौन कौन से मंत्र जाप हमें करने चाहिए ताकि हम उसका महत्तम लाभ प्राप्त करें, वह देखते हैं।
मेष और वृश्चिक राशि वालों को ह्रीं ओम नमः शिवाय ह्रीं इस मंत्र का जाप करना चाहिए। वृषभ और तुला राशि वालों को ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मिथुन और कन्या राशि वालों को ओम नमो भगवते रुद्राय इस मंत्र का जाप करना चाहिए। कर्क राशि वालों को ओम होम जू सह इस मंत्र का जाप करना चाहिए। सिंह राशि वालों को ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् इस मंत्र का जाप करना चाहिए। धन और मीन राशि वालों को ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात् इस मंत्र का जाप करना चाहिए। और मकर और कुंभ राशि वालों को ओम नमः शिवाय या फिर ओम दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना चाहिए। आखिर में अगर शिवरात्रि मंत्र पूजन के दौरान उच्चारण में अपने स्वभाव से या फिर कोई अन्य कर्म से जाने या अनजाने कोई भूल हो जाए तो उसकी क्षमा प्रार्थना के लिए शिव मानस पूजन में आदि शंकराचार्य जी द्वारा विरचित श्लोक कह के मैं विराम लूंगा। कर चरण कृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवण नयनजं वा मानसं वा पराधं विहितं विहितं वा सर्वमेतत् क्षमस्व। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो। जय जय करुणाब्धे श्री महादेव शंभो।